प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
दो फरवरी शुक्रवार, पहला पाठ नबी मलाकी का ग्रंथ, अध्याय तीन, पद संख्या एक से चार। प्रभु परमेश्वर कहता है, देखो मैं अपना दूत भेजूँगा जिससे वह मेरे लिए मार्ग तैयार करे। वह प्रभु जिसे तुम खोजते हो अचानक अपने मंदिर आ जाएगा। देखो, विधान का वह दूत जिसके लिए तुम तरसते हो आ रहा है। कौन उसके आगमन के दिन का सामना कर सकेगा? वह प्रकट होगा तो कौन टिकेगा? क्योंकि वह सुनार की आग और धोबी के खार के समान है। वह चांदी गलाने वाले और शोधन करने वाले की तरह बैठकर लेवी के पुत्रों को शुद्ध करेगा और सोने चांदी की तरह उसका परिष्कार करेगा। तब वे योग्य रीति से ईश्वर को भेंट चढ़ाएँगे और प्रभु परमेश्वर प्राचीन काल की तरह यूदा और यरूशलेम की भेंट स्वीकार करेगा। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय दो वाक्य 22 से 35 तक। जब मूसा की संहिता के अनुसार शुद्धिकरण का दिन आया तो वे बालक को प्रभु को अर्पित करने के लिए यरूशलेम ले गए। जैसा कि प्रभु की संहिता में लिखा है, हर पहलौठा बेटा प्रभु को अर्पित किया जाए। और इसलिए भी कि वे प्रभु की संहिता के अनुसार पंडुकों का एक जोड़ा या कपोत के दो बच्चे बलिदान में चढ़ाएँ।
उस समय यरूशलेम में सिमियोन नामक एक धर्मी तथा भक्त पुरुष रहता था। वह इसराइल की सांत्वना की प्रतीक्षा में था और पवित्र आत्मा उस पर छाया रहता था। उसे पवित्र आत्मा से यह सूचना मिली कि वह प्रभु के मसीह को देखे बिना नहीं मरेगा। वह पवित्र आत्मा की प्रेरणा से मंदिर आया। माता पिता शिशु ईसा के लिए संहिता की रीतियाँ पूरी करने जब उसे भीतर ले आए तो सिमियोन ने ईसा को अपनी गोद में ले लिया और ईश्वर की स्तुति करते हुए कहा, प्रभु, अब तू अपने वचन के अनुसार अपने दास को शांति के साथ विदा कर, क्योंकि मेरी आँखों ने उस मुक्ति को देखा है जिसे तूने सब राष्ट्रों के लिए प्रस्तुत किया है। यह गैर यहूदियों के प्रबोधन के लिए ज्योति है और तेरी प्रजा इसराइल का गौरव। बालक के विषय में ये बातें सुनकर उसके माता-पिता अचंभे में पड़ गए। सिमियोन ने उन्हें आशीर्वाद दिया और उसकी माता मरियम से यह कहा, देखिए, इस बालक के कारण इसराइल में बहुतों का पतन और उत्थान होगा। यह एक चिन्ह है जिसका विरोध किया जाएगा। इस प्रकार बहुत से हृदयों के विचार प्रकट होंगे और एक तलवार आपके हृदय को आर पार बेधेगी। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम कलीसिया में प्रभु यीशु के जीवन से संबंधित कई घटनाओं, कई भेदों पर मनन करते हैं और उनका पर्व मनाते हैं, जैसा कि प्रभु के जन्म का पर्व, उनके बपतिस्मा का पर्व, उनके दुख भोग का पर्व, मृत्यु का पर्व, उनके पुनरुत्थान का पर्व, स्वर्गारोहण का पर्व। ऐसे कई भेदों पर मनन चिंतन करते हुए हम पर्व मनाते हैं। यह इसलिए होता है ताकि कलीसिया चाहती है कि विश्वासी प्रभु यीशु के जीवन से संबंधित उन घटनाओं और भेदों पर मनन करें जिसके द्वारा हमारा उद्धार हुआ है। और आज हम प्रभु यीशु के मंदिर में समर्पण का त्योहार मनाते हैं। हम स्तोत्र 127 उसके वाक्य 3 में पढ़ते हैं, पुत्र ईश्वर का उपहार है, वरदान है, हर संतान ईश्वर का वरदान है। और इसलिए ये महत्वपूर्ण है कि हर संतान को ईश्वर को समर्पित करें। इस दुनिया में कितने ही निसंतान दंपति एक संतान के लिए ईश्वर के सामने रोते हैं।
कितने ही पुत्रहीन दंपति एक पुत्र के लिए ईश्वर के सामने रोते हैं। ऐसे में यह उचित है कि हर माँ बाप अपने बच्चों को ईश्वर को समर्पित करें। हम सामुएल के पहले ग्रंथ की अध्याय एक में पढ़ते हैं, उसके वाक्य चौबीस से। ईश्वर ने हन्ना जो बांझ थी, हन्ना की प्रार्थना को सुना और एक संतान दी। जब हन्ना ने उस उस बच्चे को दूध पिलाया, बड़ा किया, तो वचन में लिखा हुआ है वाक्य चौबीस से, हन्ना ने उस बच्चे को प्रभु को समर्पित किया। आज प्रभु यीशु के समर्पण का पर्व है। वचन में आपने सुना, जब मूसा की संहिता के अनुसार शुद्धिकरण का दिन आया तो वे बालक को प्रभु को अर्पित करने के लिए यरूशलेम ले गए। मूसा की संहिता के अनुसार शुद्धिकरण का दिन आया तो वे बालक को प्रभु को अर्पित करने के लिए यरूशलेम गए। मूसा की संहिता में लिखा है कि हर पहलौठा ईश्वर को समर्पित किया जाए। इसको समझने के लिए हमें इस्राएलियों के इतिहास में जाना पड़ेगा। इस्राएली लोग मिस्र देश में गुलामी की जिंदगी जी रहे थे और ईश्वर ने उनकी गुलामी और उनकी दयनीय परिस्थिति को देखा और मुक्ति के लिए उनकी पुकार को ईश्वर ने सुना। ईश्वर ने मूसा को बुलाया और कहा कि मेरी प्रजा इस्राएलियों को मिस्र देश की गुलामी से छुड़ाकर प्रतिज्ञात देश ले आओ। जाकर मिस्र के राजा फराउन से कहो कि मेरी जनता को जाने दो। और मूसा ने ईश्वर के आदेशानुसार हारून के साथ जाकर फिरौन से कहा कि इस्राएलियों को मिस्र देश छोड़कर जाने दो। लेकिन फिरौन मिस्र इस्राएलियों को छोड़ने को तैयार नहीं था, क्योंकि इस्राएली एक बहुत बड़ा जनसमूह था और इस्राएली मिस्र देश के कठिन से कठिन काम करते थे। इसलिए ईश्वर ने मिस्र देश पर दस विपत्तियाँ भेजी, एक के बाद एक विपत्ति, और अंतिम विपत्ति थी मिस्र के पहलौठे बच्चों को ईश्वर ने मार डाला, ताकि राजा ईश्वर का सानिध्य और शक्ति का एहसास करें और इस्राएलियों को जाने दें।
जब मिस्र के पहलौठों को मार डाला गया तो राजा ने, फिरौन ने इस्राएलियों को मिस्र देश छोड़कर जाने के लिए इजाजत दिया। और इसीलिए प्रभु ने मूसा से कहा, आप पढ़ेंगे निर्गमन ग्रंथ अध्याय तेरह उसके वाक्य दो और बारह में, मुझे सब पहलौठे बच्चों को समर्पित कर देना। इस्राएली लोगों के सब पहलौठे बच्चे, चाहे वे मनुष्यों के हों या पशुओं के, मेरे ही हैं। तब तुम अपने सब पहलौठे बच्चों को प्रभु को समर्पित करोगे। तुम्हारे पशुओं के सब पहलौठे बच्चे भी प्रभु के होंगे। मिस्र देश से इस्राएलियों को छुड़ाने के लिए ईश्वर के द्वारा किए गए उस महान चमत्कार को याद करते हुए, उस पास्का की स्मृति में इस्राएली लोग, यहूदी लोग अपने पहलौठों को प्रभु को समर्पित किया करते थे। गणना ग्रंथ के अध्याय तीन में भी इसके बारे में चर्चा की गई है। तो इसीलिए हमने सुना कि मूसा की संहिता के अनुसार शुद्धिकरण का दिन आया तो वे बालक को प्रभु को अर्पित करने के लिए यरूशलेम ले गए और उन्होंने यीशु को प्रभु ईश्वर को अर्पित किया। एक बात का ख्याल करना, यूसुफ और मरियम ने प्रभु यीशु को यरूशलेम मंदिर में अर्पित किया। उस समर्पण को स्वयं प्रभु यीशु ने बाद में व्यक्तिगत रूप से पूरा किया। जब क्रूस पर उन्होंने अपने प्राण को ईश्वर को निछावर किया, जब क्रूस पर से पुकार कर प्रभु यीशु ने कहा कि हे पिता, मैं अपनी आत्मा को तेरे हाथों में समर्पित करता हूँ। इसके विषय में इब्रानियों के पत्र के अध्याय दस उसके वाक्य पाँच से सात तक संत पौलुस कहते हैं, इसलिए मसीह ने संसार में आकर कहा, तूने न तो यज्ञ चाहा और न चढ़ावा, बल्कि तूने मेरे लिए एक शरीर तैयार किया है। तू न तो होम से प्रसन्न हुआ और न प्रायश्चित के बलिदान से, इसलिए मैंने कहा, ईश्वर, मैं तेरी इच्छा पूरी करने आया हूँ, जैसा कि धर्म ग्रंथ में मेरे विषय में लिखा हुआ है। प्रभु यीशु ने यूसुफ और मरियम के द्वारा मंदिर में किए गए उस समर्पण को व्यक्तिगत रूप से प्रकट किया अपने जीवन में। आगे हम पढ़ते हैं, जब यूसुफ और मरियम यीशु को मंदिर में चढ़ाने के लिए आए थे, उस समय यरूशलेम में सिमेओन नामक एक धर्मी तथा भक्त पुरुष रहता था। वह इसराइल की सांत्वना की प्रतीक्षा में था और पवित्र आत्मा उस पर छाया रहता था। उसे पवित्र आत्मा से यह सूचना मिली थी कि वह प्रभु के मसीह को देखे बिना नहीं मरेगा। वह पवित्र आत्मा की प्रेरणा से मंदिर आया। माता पिता शिशु ईसा के लिए संहिता की रीतियाँ पूरी करने जब उसे भीतर लाए तो सिमेओन ने ईसा को अपनी गोद में ले लिया और ईश्वर की स्तुति करते हुए कहा, प्रभु, अब तू अपने वचन के अनुसार अपने दास को शांति के साथ विदा कर, क्योंकि मेरी आँखों ने उस मुक्ति को देखा है जिसे तूने सब राष्ट्रों के लिए प्रस्तुत किया है। जब यीशु को यूसुफ और मरियम मंदिर में चढ़ाने के लिए ले आए, उस समय एक व्यक्ति जिसके बारे में बताया गया है, सिमियोन उनका नाम था, वृद्ध अवस्था में थे और उनके विषय में वर्णन है वो धर्मी थे तथा भक्त पुरुष थे। सिमियोन धर्मी थे। धर्मी मतलब कौन है? जो ईश्वर की आज्ञाओं का पालन करने वाला, जो ईश्वर के आदेशों के अनुसार जीवन जीने वाला, जो ईश्वर के इशारे पर जीवन जीने वाला। और वो भक्त भी थे। भक्त का मतलब क्या है? वह जिसने अपने आप को प्रभु को समर्पित किया है, जिसने अपने आप को प्रभु को समर्पित किया है, जिसने प्रभु की अधीनता को स्वीकार किया है। आगे लिखा हुआ है कि वह इसराइल की सांत्वना की प्रतीक्षा में था। वह इसराइल की सांत्वना की प्रतीक्षा में था। इसराइल वर्षों से एक रणभूमि बन गया था। जब से इसराइलियों के राजाओं ने ईश्वर के विरुद्ध पाप किया, अपराध किया, इसराइलियों ने और राजाओं ने ईश्वर की आज्ञाओं को ठुकरा दिया, उस समय से इसराइल आक्रमण का केंद्र बना। कई राजाओं ने आक्रमण किया, इसराइलियों को गुलाम बनाया गया, बाबुल देश ले जाया गया, असूर देश ले जाया गया। इसराइल में शांति नहीं थी। इसलिए इसराइली लोग, यहूदी लोग ईश्वर से प्रार्थना किया करते थे। प्रार्थना किया करते थे कि हमें सांत्वना दीजिए, युद्धों से, गुलामी से घायल हमारे हृदयों को सांत्वना दीजिए। हमें एक मसीहा दीजिए, वह मसीहा जो हमें अन्य राष्ट्रों से बचा के रखेगा और ईश्वर के नियमानुसार जीवन जीने के लिए हमें आजादी प्रदान करेगा। ऐसे इसराइलियों की प्रार्थना थी। और हम पढ़ते हैं सिमेओन इसराइल की सांत्वना की प्रतीक्षा में था। यशायाह नबी के ग्रंथ के अध्याय 40 वाक्य 1 में प्रभु कहते हैं, मेरी प्रजा को सांत्वना दो। यशायाह अध्याय 52 वाक्य 9 में हम पढ़ते हैं, ईश्वर वैसा ईश्वर है जो अपनी जनता को सांत्वना देता है। यशायाह अध्याय 61 उसके वाक्य 2 में लिखा गया है कि मसीहा के बारे में वो सांत्वना का संदेश सुनाएगा। तो सिमेओन ईश्वर की सांत्वना की प्रतीक्षा में थे। आगे उनके बारे में लिखा हुआ है, पवित्र आत्मा उस पर छाया रहता था। सिमेओन पर पवित्र आत्मा छाया रहता था। प्रभु यीशु ने कहा कि ईश्वर का आत्मा मुझ पर छाया रहता है। लूकास अध्याय 4 वाक्य 18। मां मरियम के बारे में हम पढ़ते हैं लूकास अध्याय 1 वाक्य 35 में, पवित्र आत्मा आप पर छाया रहेगा। एक विश्वासी वो है, एक मसीही वो है जिस पर पवित्र आत्मा छाया रहता है, जो पवित्र आत्मा की प्रेरणा से जीवन जीता है। प्रभु यीशु का संपूर्ण जीवन प्रभु पवित्र आत्मा की प्रेरणा के द्वारा चलाया गया। पवित्र आत्मा यीशु को निर्जन प्रदेश 40 दिन और 40 रात उपवास और प्रार्थना करने के लिए ले गया। प्रभु यीशु पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से भरपूर होकर अद्भुत कार्य किया करते थे। एक विश्वासी पवित्र आत्मा से भरा हुआ व्यक्ति होता है, पवित्र आत्मा से प्रेरित और संचालित व्यक्ति होता है। सिमियोन के बारे में बताया गया है कि वो पवित्र आत्मा उस पर छाया रहता था। उसे पवित्र आत्मा से ये सूचना मिली थी कि वह प्रभु के मसीह को देखे बिना नहीं मरेगा। वो पवित्र आत्मा की प्रेरणा से मंदिर आया। जिस समय यीशु को मां मरियम और यूसुफ मंदिर लेके आए, पवित्र आत्मा ने सिमियोन को प्रेरणा दी, जाओ मंदिर। जब हम पवित्र आत्मा के अधीन जीवन जिएँगे, इसी तरह पवित्र आत्मा हमारे जीवन में कार्य करता रहेगा। पवित्र आत्मा में बता, जाओ, बोलो, मत करो, यहां जाओ, ये करो, पवित्र आत्मा हमें प्रेरणा देगा।
वह पवित्र आत्मा की प्रेरणा से मंदिर आया। माता पिता शिशु ईसा के लिए संहिता की रीतियाँ पूरी करने जब उसे भीतर लाए तो सिमियोन ने ईसा को अपनी गोद में ले लिया और ईश्वर की स्तुति करते हुए कहा, प्रभु, अब तो अपने वचन के अनुसार अपने दास को शांति के साथ विदा कर, क्योंकि मेरी आँखों ने उस मुक्ति को देखा है जिसे तूने सब राष्ट्रों के लिए प्रस्तुत किया है। यीशु के बारे में सिमियोन कहता है, यीशु सब राष्ट्रों के लिए एक वरदान स्वरूप दिया गया है, प्रस्तुत किया है। आगे सिमियोन भविष्यवाणी करते हैं। सिमियोन भविष्यवाणी क्या करते हुए क्या बोलते हैं? कहते हैं, माँ मरियम से देखिए, इस बालक के कारण इसराइल में बहुतों का पतन और उत्थान होगा, यह एक चिन्ह है जिसका विरोध किया जाएगा। यीशु ईश्वर के राज्य का वो चिन्ह था जिसका विरोध किया गया। यीशु ईश्वर की ओर से आया हुआ, भेजा हुआ वो चिन्ह था जिसका विरोध किया गया। आगे माँ मरियम से उन्होंने कहा, इस प्रकार बहुत से हृदयों के विचार प्रकट होंगे। आगे उन्होंने कहा, एक तलवार आपके हृदय को आर पार बेधेगी। सिमियोन ने कहा कि यीशु के कारण एक तलवार आपके हृदय को आर पार बेधेगी। यानी पहले से ही पवित्र आत्मा की प्रेरणा से प्रेरित होकर सिमियोन माता मरियम को इस बात के लिए तैयार करते हैं कि आपको इस बालक के कारण बहुत दुख उठाना होगा, तैयार रहिए। और वास्तव में मां मरियम के जीवन में ये बातें पूरी हुई। यीशु के कारण उनको कितना दुख उठाना पड़ा। आज के इस महान पर्व पर हम प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु हमें भी अपने आप को तुझे समर्पित करने की कृपा दे। और आज माता-पिता प्रभु से प्रार्थना करें कि वे अपने बच्चों को प्रभु को समर्पित करें। प्रभु यीशु ने कहा, बच्चों को मेरे पास आने दो। बच्चों को प्रभु के पास ले जाना माता-पिता की जिम्मेदारी है। बच्चों को प्रभु को समर्पित करना माता-पिताओं की जिम्मेदारी है। कई बच्चे भटक जाते हैं क्योंकि उनके माता-पिताओं ने उनको प्रभु को समर्पित नहीं किया है। उनके माता-पिता उन बच्चों को प्रभु के पास ले जाने में असमर्थ हुए हैं। आइए हम प्रार्थना करें।
प्रभु यीशु, धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर पर्व के लिए। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, तेरे समर्पण के इस पर्व के दिन हम तेरी तरह अपने आप को पिता को समर्पित कर सकें। हमारा संपूर्ण जीवन समर्पण का जीवन बने। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन बने, आशीष का दिन बने। हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।